हाय सद्‌गुरु, मैं चेतन भगत हूँ और आपसे मेरा सवाल जो मेरी मोटिवेशनल टॉक्स में अक्सर मुझसे पूछा जाता है कि मैं खुद को फिर से प्रेरित कैसे करूँ? मैं उन हालातों में अपना साहस फिर से इकट्ठा करके अपने लक्ष्य की तरफ कैसे बढ़ूं? जब मैं बहुत निराश होता हूँ, जब मैं किसी असफलता का सामना करता हूँ, जब मेरा कोई उत्साह तोड़ देता है या चीजें काम नहीं कर रही होती या बहुत समय लेती, मैं जीवन में खुद को प्रेरित कैसे रख सकता हूँ?
नमस्कारम चेतन, हमें यह समझना चाहिए कि अगर हम खुद को प्रेरित करते हैं या किसी से प्रेरित होते हैं तो हमेशा कोई ऐसा भी हो सकता है जो हमारा उत्साह तोड़ दे। अगर कोई चीज़ हमें उठाती है तो कोई चीज़ हमें गिरा भी सकती है। मूल रूप से प्रेरणा का मतलब यह है कि आप एक झूठा आत्मविश्वास बनाते हैं। किसी व्यक्ति को आत्मविश्वास की ज़रूरत केवल तभी होती है जब उनमें ज़रूरी स्पष्टता की कमी होती है। जब स्पष्टता नहीं होती, तभी हम आत्मविश्वास चाहते हैं। जहाँ स्पष्टता होती है, आपको आत्मविश्वास की ज़रूरत नहीं होती। अगर मैं आपको यहाँ चलने के लिए कहूँ, जहाँ अच्छी रोशनी है तो यहाँ चलने के लिए किसी को आत्मविश्वास की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप किसी को अंधेरे में चलने के लिए कहें तो अचानक उन्हें आत्मविश्वास की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि स्पष्टता नहीं होती। इसलिए लोग मानने लगे हैं कि आत्मविश्वास स्पष्टता का विकल्प है। स्पष्टता का कोई विकल्प नहीं है। अगर हम अपने जीवन में स्पष्टता लाने की कोशिश नहीं करते, अगर हम अपना जीवन आत्मविश्वास के गुब्बारे के साथ जीने की कोशिश करते हैं तो कोई ना कोई उसमें सुई चुभाकर उसे नीचे गिरा देगा, या जीवन के हालात वैसे भी ये कर ही देंगे। ये कुछ ऐसा है, आप बाहर थे और किसी ने आपसे कहा कि आप दुनिया के सबसे शानदार इंसान हैं। आप बादलों पर तैरने लगते हैं। आप घर आए और घर वालों ने आपको आपकी असलियत बता दी और फुस वो नीचे आ गया। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है कि इंसानों को अपने जीवन के हर आयाम में स्पष्टता लाने की कोशिश करनी चाहिए। अगर हम आत्मविश्वास से काम चलाने की कोशिश करेंगे, जो या तो हालात से या लोगों से प्रेरित होता है, या जो भी हम सोचते हैं कि इस दौड़ के अंत में हमें मिलने वाला है, तो ये प्रेरित आत्मविश्वास हमेशा नीचे आता है। ये स्पष्टता का विकल्प नहीं है। केवल स्पष्टता होने पर ही आप सहजता से चल पाएँगे। अगर किसी इंसान को इस जीवन से सहजता से गुजरना है तो स्पष्टता ज़रूरी है।
और स्पष्टता आपको उपहार के तौर पर नहीं मिलती। इसके लिए हमें मेहनत करनी पड़ती है। स्पष्टता लाने की एक पूरी प्रणाली है, मगर हमारी शिक्षा प्रणालियाँ सूचना का ढेर बनकर रह गई हैं। इसलिए हम आत्मविश्वास से काम चलाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अगर हमारी शिक्षा प्रणाली का मकसद हमारे बोध के उपकरणों को तेज करना होता तो निश्चित रूप से हमारे अंदर स्पष्टता आ जाती। ये बहुत महत्वपूर्ण है कि एक इंसान के तौर पर आप अपने जीवन में स्पष्टता लाने का प्रयास करें।